तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं ranji trophy के जो दो मैचेस खेले जाने हैं, एक तो मुंबई और तमिलनाडु के बीच में वो, और दूसरा होने वाला है गुजरात और पंजाब के बीच में वो। तो कुछ देर में इसका वीडियो मिल जाएगा। अभी के लिए हम लोग इस मैचेस के ऊपर फोकस करते हैं। थोड़ा जल्दी जल्दी आज स्पीड में डिस्कस करेंगे because आज थोड़ा समय कम है, लेकिन मैं आपको पूरी डिटेल से सारा कुछ समझाऊंगा, पूरे प्लेयर के स्टैट्स वगैरह मैं सारा कुछ आपको बताने वाला हूँ। तो पूरे वीडियो को ध्यान से देख देख के चलना, एक एक प्लेयर के बारे में मैं डिटेल से आपको बताने वाला हूँ। तो मुंबई और तमिलनाडु के बीच में खेलना है और telegram से अगर नहीं, अगर आप ज्वाइन हुए हो तो सबसे पहले जल्दी जाकर के telegram channel से ज्वाइन हो जाओ, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट काम आपके लिए वही रहने वाला है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि ये मैच आपके लिए अच्छा खासा जा सकता है, लेकिन कल जो मैच होगा उसके ऊपर फिर डिपेंड करेगा क्या होने वाला है क्या नहीं। तो चलो अगले के लिए स्टैट्स पे चलते हैं, फिर आकर के ड्रिल पे टीम वगैरह क्रिएट करेंगे, देखेंगे किसको किसको अपनी टीम में लेकर के आप लोग को जाना है। तो मुंबई और तमिलनाडु के बीच में खेला जाना है ये मैच। तो पहले मुंबई तमिलनाडु के हर प्लेयर के स्टैट्स वगैरह देखने वाले हैं। मुंबई के देखोगे ना यहाँ पे, यहाँ देखोगे मुंबई की जो टीम के प्लेयर के स्टैट्स हैं वो पहले हम लोग डिस्कस कर लेंगे। इनके जो टीम का परफॉर्मेंस है वो देख लो, ड्रॉ हुआ है, फिर दो तीन मैचेज विन करके आ रही है, फिर ड्रॉ हुआ, फिर हारी, फिर दो मैचेस जीती और फिर लास्ट वाले मैचेज ये हार के आ रही है। लेकिन कल ऐसा नहीं होने वाला है, कल ये मैच को धराधर ये मैच को आराम से जीतने वाली है मुंबई की टीम। अभी तक देखोगे तो सिर्फ एक मैच इन्होंने हार रखे हैं इतने सारे में, और एक मैच ये, ठीक है, जो रिसेंटली जो इन्होंने खेले थे वो सौराष्ट्र की टीम से, उससे हार के आ रही थी। अब चलो इनके प्लेयर के स्टैट्स वगैरह मैं डिस्कस कर लेता हूँ। telegram से नहीं जुड़े हो तो जल्दी जाकर के ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। पृथ्वी शॉ का अगर देखते हो ना जो कहानी, कैप्टन है और टेस्ट में इनका रिकॉर्ड जो देखोगे ना तो एक नौ चौवालीस तिरपन इक्कीस छः तेरह चौवालीस सैंतालीस चौंसठ जीरो बहत्तर उन्नीस चार अड़सठ, कुल मिलाकर के ठीक ठाक परफॉर्मेंस मुझे लगा है, लेकिन एवरेज रिकॉर्ड है। ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है, या फिर मैं ऐसा भी नहीं बोलूँगा कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब रिकॉर्ड है, ठीक है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना। आगे बात करेंगे अजिंक्य रहाणे। अगर इनका देखोगे ना टेस्ट में रिकॉर्ड, सॉरी ये नीचे ओडीडी का भी है, तो टेस्ट में देखोगे तो एक सौ उनतीस रन, जीरो छप्पन जीरो चौवालीस, दो सौ चार और चौबीस सौ सोलह। तो कुल मिलाकर के ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, ज़्यादा ख़राब नहीं बोलूँगा तो ज़्यादा बढ़िया भी नहीं बोलूँगा, लेकिन आपके अपने टीम में लेकर के जाना है स्मॉल लीग की टीम में अगर ये बंदा खेलता है तो, ठीक है, ध्यान रखना। सैम्स मिलानी मेरे तो डिफ़ॉल्ट कैप्टन ही रहने वाले हैं ये बंदा, पिछले बार भी मेरे कैप्टन ही थे और देखो छः चार दस विकेट ये बंदा निकाला था लास्ट वाले मैच में। उससे भी पहले देखो सात चार ग्यारह विकेट, उससे पहले दो एक तीन विकेट, पाँच तीन आठ विकेट, मतलब हमेशा ही है अच्छा खासा आपको विकेट निकालता हुआ दिखने वाला है। कैप्टन डायरेक्ट आप डिफॉल्ट इन्हीं को बनाना। आगे बात करते हैं तनुष कोटियन। अब इनका देखोगे तो पाँच दो सात विकेट है इनका लास्ट वाले मैच में, फिर उससे पहले दो चार विकेट, फिर लेकिन देखो लास्ट वाला मैच ये नहीं खेला था, लेकिन हो सकता है हाईली चांस है कि इस मैच को ये खेले, और जब ये खेल जाएगा ना भाई तो मेरे टीम में हंड्रेड परसेंट रहेगा और मैं अपनी टीम में लेकर के जाऊंगा ही जाऊंगा। मोहित अवस्थी थोड़ा सा इनका रिकॉर्ड वगैरह थोड़ा ज़्यादा कुछ गिरा हुआ है, देखोगे तो जीरो विकेट एक विकेट एक विकेट और जीरो विकेट एक विकेट और दो विकेट, तो कुल मिलाकर के ज़्यादा अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन ख़राब भी नहीं बोलूँगा, अपनी टीम में लेकर के जा सकते हो।
ठीक है। तो मैं बोलूँगा आप इनको ग्रैंड लीग में फोकस करना है, स्मॉल लीग में कोई ज़रूरत नहीं अपनी टीम में ले जाने का, ठीक है। आगे बात करते हैं, यशस्वी जायसवाल पिछले बार मेरे ये कैप्टन रहे और बंदा पता नहीं क्या हुआ यार इसको, दो रन और नौ रन मात्र, मतलब दोनों इनिंग में दो रन और नौ रन पे आउट हो गया। लेकिन कल के मैचेज में ऐसा नहीं होने वाला है। मेरी टीम का शायद वीसी मैं इन्हीं को करूँगा कल के मैचेज में भी, तो थोड़ा देख लेना। पैंतीस, एक सौ तीन, सौ, एक सौ इक्यासी, अठहत्तर, एक पैंतालीस, सत्रह, एक सौ बासठ, दो और नौ रन, मतलब अच्छा खासा रिकॉर्ड आपको बनाते हुए यहाँ पे ये दिख रहा है। परफॉर्मेंस वाइज बहुत ही ज़बरदस्त वाला है, तो अंडरस्टिमेट नहीं करना, अपनी टीम में जरूर रोटेट करके चलना और आपको शायद मेरे वीसी रहेंगे इस बार मैच में, ठीक है। अब चलो तुषार देशपांडे का देखते हैं। तुषार देशपांडे का देखो तो दो दो विकेट है यहाँ पे, उससे पहले जीरो, उससे पहले एक, तीन, एक, तीन और फिर तीन और फिर जीरो जीरो। तो कुल मिलाकर ज़्यादा अच्छा खासा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन एवरेज रिकॉर्ड है। पहले बॉलिंग करेगा तो शायद मैं अपनी टीम में लेकर के चले जाऊँगा। हार्दिक तमोरे कुछ खास मुझे प्लेयर नहीं लगा है, हालांकि एक सौ पंद्रह रन का पारी खेल रखा है, लेकिन मुझे कुछ खास रिकॉर्ड नहीं लगा। आराम से ग्रैंड लीग में इनको फोकस करो, स्मॉल लीग में कोई जरूरत नहीं अपनी टीम में ले जाने का, ठीक है। अरमान जफर, अगर इनका देखोगे ना तो एक सौ पच्चीस, साठ, सत्रह, सत्रह, सोलह, एक सौ सोलह, सैंतीस, एक सौ सत्ताईस, दस, मतलब अच्छा खासा प्लेयर आपके लिए परफॉर्मेंस वाइज अच्छा खासा कर सकता है। खेलेगा तो शायद मैं अपनी टीम में लेकर के जरूर जाऊंगा। सुवेद पारकर, इनका देखो तो इक्यावन, अंठावन, अठारह, बाईस, बत्तीस और दो सौ बावन भी यहाँ पर स्कोर कर रखा है। तो कुल मिलाकर के एवरेज रिकॉर्ड है, रिकॉर्ड है। देखेंगे टीम में जगह बन पाएगा तो रोटेट करेंगे, वैसे मेरी टीम में जगह लगता है कि नहीं बन पाएगा तो थोड़ा देख लेना। सरफराज खान, ये बंदा बहुत ही तगड़ा वाला प्लेयर है, कैप्टन भी आप इनको बना सकते हो, because जब भी रणजी का मैच होता है ये बंदा अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता है। पिछले साल देखोगे तो दो सौ पचहत्तर, तिरसठ, अड़तालीस, एक सौ पैंसठ, एक सौ तिरपन, उनसठ, एक सौ चौंतीस, पैंतालीस, पाँच, एक सौ छब्बीस, पचहत्तर, बीस, मतलब परफॉर्मेंस में तो कहना ही नहीं है। अपनी टीम में हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में रहने वाला है। धवल कुलकर्णी का देखोगे तो कुछ खास मुझे नहीं लगा है, इनको आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करो। सिद्धार्थ राउत मुझे कुछ खास नहीं लगा है और मुसिर खान और शशांक अतर्दे मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगे हैं। बाकी सारे बेंच के प्लेयर हैं, इनमें से कोई खेलता है तो विद स्टैट्स मैं आपको telegram पे बता दूंगा। तो दोस्तों ये सारा कुछ मैंने आपको डिटेल से बताया है, I hope अभी तक तो समझ ही गए होंगे। वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोजाना इसी तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होता है, कोई पैसा आपका नहीं लगने वाला है भैया। तो चलो जल्दी से जो नेक्स्ट टीम है उनके बारे में जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं, जो कि तमिलनाडु जो कि टीम है। तमिलनाडु के टीम का देखोगे ना देखो, सब्सक्राइब करने से एक चीज़ को आपको एक चीज़ फ़ायदा हो जाएगा कि जो भी मैं टीम डालता हूँ, जो भी मैं जो इंपॉर्टेंट मैचेस कवर करता हूँ उसका वीडियो देता हूँ, और वीडियो के साथ जो टीम मिलती है ना भाई उसके मज़े ही अलग होते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखना। टेस्ट में इनका रिकॉर्ड देखोगे ना, जो इनके तमिलनाडु टेस्ट के जो प्लेयर है, तो दो मैचेस ड्रॉ, एक मैच हारी है, फिर एक मैच ड्रॉ, फिर एक मैच हारी है, एक मैच ड्रॉ, तो कुल मिलाकर के दो मैचेस हार चुकी है ये टीम। अब बाकी सारे मैच इनके ड्रॉ रहे हैं, अभी तक एक भी मैच इन्होंने विन नहीं किया है। और कल ऐसा ही होने वाला है, हो सकता है ये ड्रॉ हो जाए मैच या फिर हारेगी तमिलनाडु की टीम। तो मुंबई की टीम से जितना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल काम है। तो क्या तमिलनाडु की जो टीम है ना उनके बारे में जल्दी से मैं डिस्कस करके आपको बता दूँ। तो ये देखो, कौशिक गांधी हैं, पचपन सत्ताईस जीरो और दस रन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, सात ओवर, तो कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, ग्रैंड लीग में फोकस करो, ठीक है। लक्ष्मेश्वर सूर्य प्रकाश कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, ग्रैंड लीग में फोकस करो। बाबा अपराजित, अब इनका देखो रिकॉर्ड अठासी संतावन, एक विकेट एक सौ पंद्रह, छब्बीस रन दो विकेट, तो बंदा अगर ये खेलता है और मेरे टीम में जगह बन पाता है। तो पहले तो सबसे पहला बात है कि स्मॉल लीग की टीम में तो हंड्रेड परसेंट ही मेरे टीम में रहने वाले हैं। प्लस कैप्टन वीसी बनाना है या इनको नहीं बनाना है वो थोड़ा मैं आ, कल डिसाइड करूँगा टॉस होने के बाद कि इनको कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे डिसाइड करना है, ठीक है। तो टीम में तो रहने वाले हैं रवि श्रीनिवासन, साई किशोर, अगर इनका देखोगे तो दो wicket, पाँच wicket, तीन विकेट, पाँच wicket, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट और इक्यासी रन भी है, तो याद ध्यान रखना। तो बंदा ये जब भी खेलेगा विकेट टेकर बॉलर है और टेस्ट का बहुत अच्छा खासा बॉलर है, अपनी टीम में परफॉर्मेंस आपको करके देगा, अपनी टीम में लेकर के जरूर जाना। बाबा इंद्रजीत का देखा देखोगे ना तो तिहत्तर मतलब इकहत्तर, एक तैंतालीस, उससे पहले एक बारह स्कोर है, उससे पहले अड़तालीस, बावन, सौ, एक सौ सत्ताईस, एक सौ सत्रह। परफॉर्मेंस में कहना ही नहीं है, बहुत ही लाजवाब परफॉर्मेंस इस बंदे का, और अंडरस्टिमेट मत करना, अपनी टीम में लेकर के जाना, परफॉर्मेंस वाइज आपको निराश नहीं करेगा, आपको टीम में लेकर के जाना चाहिए, ठीक है। विजय शंकर मुझे कुछ खास नहीं लगा, हालांकि बावन रन लास्ट वाले मैच में बना के आ रहा है, बट ऐसा नहीं होगा नेक्स्ट मैच में, आ, कुछ खास नहीं करेगा, हालांकि कैप्टन है इस टीम का। एम शाहरुख खान अगर देखोगे इनका रिकॉर्ड तो बीस रन तीन विकेट बारह ओवर है, दो रन जीरो विकेट चार ओवर है, उनहत्तर रन जीरो विकेट पाँच ओवर है, एक सौ चौरानवे रन जीरो विकेट नौ ओवर है। तो कुल मिलाकर के ठीक ठाक खेल जाता है शाहरुख खान, अगर खेलेगा तो फिर देखेंगे कि अपनी टीम में ट्राई करना है नहीं करना है। मैं ज़्यादातर प्रयास करूँगा कि मैं इनको अपनी टीम में लेकर के नहीं ही जाऊँ। नारायण जगदीशन का देखोगे तो विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा पचास जीरो उन्नीस अठारह एक सौ सोलह उनसठ पैंतीस चौदह चौंतीस अठारह। कुल मिलाकर के अच्छा खासा परफॉर्मेंस मुझे लगा है, बट इनसे और बेटर आपको चॉइसेस मिल जाएंगे और उसको मैं ज़्यादा प्रीफर करूँगा अपने टीम में, ठीक है। आगे बात करेंगे तो एम मोहम्मद का देखोगे तो कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, रिसेंटली आप रिकॉर्ड यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। पी सरवना कुमार का देखोगे तो यहाँ पर भी इनका भी कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, तो इनको भी आप ग्रैंड लीग में ही फोकस करो। संदीप वैरियर का देखोगे तो यहाँ देखो दो wicket, चार wicket, एक विकेट, तीन विकेट, पाँच विकेट, एक विकेट, दो विकेट और यहाँ दो विकेट। तो कुल मिलाकर के इनका अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, प्लेयर वाइज भी आपके लिए अच्छा खासा पिक बनने वाला है, अपने टीम में जरूर लेकर के जाना इनको। मनीमरन सिद्धार्थ खेलते हैं तो फिर मेरी टीम में तो हंड्रेड परसेंट रहेंगे, विकेट टेकर बॉलर है, जब भी खेलेगा अब देखो एक इनिंग में छः विकेट, सॉरी दो इनिंग में करके छः विकेट, एक मैच में एक मैच में छः विकेट और दो इनिंग में छः विकेट, और यहाँ देखोगे तो दो विकेट तीन विकेट, तो मतलब परफॉर्मेंस वाइज आपको निराश नहीं करेगा संदीप वैरियर और ये मणिमरन सिद्धार्थ अगर खेलते हैं तो। साई सुदर्शन भाई साहब लास्ट वाले मैच में तो उतना कुछ नहीं किया, लेकिन आपको प्लेयर वाइज बहुत अच्छा खासा प्लेयर है, अपने टीम में जरूर लेकर के जाना। उससे पहले देखोगे तो एक सौ उनासी, बयालीस, एक सौ तेरह, सैंतीस, पच्चीस, एक सौ चौबीस अच्छा खासा परफॉर्मेंस करके दे रखा है। उससे पहले देखोगे तो आर केविन मुझे कुछ खास नहीं लगा है, ग्रैंडली में रोटेट करना। यहाँ से देखोगे तो लक्ष्मी नारायण विघ्नेश हैं, ये आपको अच्छे खासे पिक बन सकते हैं, एक विकेट, चार विकेट, दो विकेट, चार विकेट और दो विकेट। तो परफॉर्मेंस वाइज बहुत ही ज़बरदस्त वाला प्लेयर है, अपनी टीम से बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना, अपनी टीम में लेकर के जाना। अश्विन क्रिस्ट मुझे कुछ खास नहीं लगा। वाशिंगटन सुंदर कल के मैच आपको नहीं खेलने वाले, श्रीलंका वाले दौरे पर शायद गए हुए हैं, तो आपको खेलने के चांसेस इनके बहुत ज़्यादा कम है। अजीत राम मुझे कुछ खास नहीं लगा और प्रदोष रंजन पॉल मुझे कुछ खास प्लेयर नहीं लगा है। तो कुल मिलाकर जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर थे मैंने सारे डिस्कस कर दिया आपके साथ, ठीक है। अब आते हैं फटाक से जल्दी से डुलन टीम के ऊपर, देखते हैं कैसे टीम बन पाती है हम लोग की और किसको किसको अपने टीम में लेकर के जाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा, किसको ड्रॉप करेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो फटाक से हम लोग जल्दी से एक स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं, देखते हैं किसको किसको अपनी टीम में लेकर के जा पा रहे हैं, किसको ड्रॉप कर पा रहे हैं, ठीक है।
तो चलो स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं। यहाँ से देखोगे तो सीधा सीधा नारायण जगदीशन ही एक ऐसे प्लेयर हैं जो आपके लिए अच्छे खासे प्लेयर साबित हो सकते हैं। हालांकि पी रंजन पॉल लास्ट वाले मैच में बहुत अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर गया था, तो आप इनको भी लेकर के जा सकते हो। वो लास्ट मौके पे मैं आपको बताऊंगा कि इनको अपनी टीम में रखना है या नहीं रखना है। वैसे अभी के लिए तो मेरे नारायण जगदीशन ही मेरी टीम में फिट बैठ रहे हैं, बाकी यहाँ से तो कोई खास मुझे नहीं लग रहा है। हार्दिक तमोड़े वगैरह मुझे कुछ खास कोई प्लेयर नहीं लगा है। बैटिंग सेक्शन पे अजिंक्य रहाणे रहेंगे मेरी टीम में, सरफराज खान रहेंगे मेरी टीम में, सूर्य कुमार यादव श्रीलंका टूर पे गए हुए हैं तो आपको ये नहीं खेलते हुए दिखेंगे। यशस्वी जायसवाल रहेंगे मेरी टीम में, इंद्रजीत रहेंगे और साई सुदर्शन और पृथ्वी शॉ, ये दोनों में से किसी एक को मैं रखूंगा अपनी टीम में, ठीक है। लास्ट में डिस्कस करेंगे इनको रखना है, किसको रखना है, किसको ड्रॉप करना है। तो ये चार प्लेयर तो मेरे कंफर्म मेरे टीम में रहने ही वाले हैं। ऑलराउंडर सेक्शन पे देखोगे तो सैम मुलानी रहेंगे, वॉशिंगटन सुंदर आपको कल के मैच नहीं खेलने वाले हैं। तनुष कोटियन अगर कल खेलते हैं तो फिर मेरी टीम में हंड्रेड परसेंट आ जाएंगे। साई किशोर आपके लिए अच्छे खासे पिक बनने वाले हैं। बाबा अपराजित को अब मैं ड्रॉप नहीं करने वाला हूँ, तो मेरी टीम में हंड्रेड परसेंट बाबा अपराजित रहने वाले हैं। साई किशोर को अगर देखेंगे टीम में जगह बन पाएगा तो रोटेट करेंगे, वरना ग्रैंड लीग में फोकस करना, ठीक है। आते हैं बॉलिंग सेक्शन पे। यहाँ देखोगे तो संदीप वैरियर आपके लिए सबसे फर्स्ट पिक होना चाहिए। लक्ष्मी नारायण विघ्नेश आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर होने चाहिए, बहुत अच्छा खासा बॉलर है आपके लिए बन सकता है। और यहाँ से फिर और कोई देखोगे तो मोहित अवस्थी ठीक ठाक प्लेयर बन सकता है आपके लिए। बाकी मुझे कोई खास प्लेयर यहाँ से कोई लगा नहीं है, तो यहाँ से तीन प्लेयर आपको लेना है, तो अभी के लिए आप तुषार देशपांडे को ही रखो अपनी टीम में। तो यहाँ से जो तीन बॉलर हैं प्रॉपर, मैंने तीन बॉलर को रख लिया अपनी टीम में भैया। और अब आपको एक प्लेयर लेना है, ठीक है। तो यहाँ से तो कोई मुझे तनुष कोटियन खेलेंगे तो फिर मेरे हंड्रेड परसेंट मेरी टीम में तनुष कोटियन आ जाएंगे। और साई किशोर खेलते हैं तो फिर साई किशोर को तो मैं लेकर के जाएंगे जाऊँगा ही जाऊँगा, because देखो एक एक बॉलर तो अपराजित मैंने रख लिया तमिलनाडु का, और संदीप वैरियर और लक्ष्मी नारायण के साथ तीन बॉलर तो बहुत ज़्यादा हो गया। और मुंबई की तरफ से मैंने सैम मुलानी और यहाँ पर तुषार देशपांडे को अभी के लिए रखा है। और लास्ट जो होगा वो तनुष कोटियन खेलेंगे तो फिर मेरी टीम में यही आ जाएंगे। अभी के लिए मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो एक प्लेयर मुझे रखना है तो साई सुदर्शन के साथ मैं अभी के लिए चले जा रहा हूँ। और इस हिसाब से अभी के लिए ये हमारी टीम हो गई है। बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको telegram पे मिलेगा, तो telegram से जल्दी से जाकर के ज्वाइन कर लेना। बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन, तो पहले हम लोग ग्रैंड लीग के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, किसको किसको आप कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहते हैं, मतलब करके जाओगे तो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं, वीडियो को अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो कर दो यार, कमेंट सेक्शन आप ही का है तो एक अच्छे से कमेंट भी कर देना। अब देखो यहाँ से जो आप किसको किसको कैप्टन बना सकते हैं वो मैं बता देता हूँ। एक तो सैम्स मुलानी आपके लिए सबसे हंड्रेड परसेंट वाले कैप्टन रहने वाले हैं। आप राजीत को आप बना सकते हो, आप यहाँ से सरफराज खान को बना सकते हो, बहुत अच्छा खासा प्लेयर है। फिर यशस्वी जायसवाल हैं, अजिंक्य रहाणे हैं। इन्हीं में से किसी न किसी को, यानी तीन दो पाँच जो ये प्लेयर है, आप इन्हीं में से किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करना, और इन्हीं में से ही आपको हाईएस्ट पॉइंट टेकर में रहने वाला है। बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन का, मैं अभी के लिए स्मॉल लीग के लिए क्या कर रहा हूँ, अभी के लिए ये फाइनल टीम नहीं है, जब मैं टीम दूंगा फाइनल telegram पे तो telegram से जल्दी से आकर के ज्वाइन कर लेना। तो अभी के लिए मैं कैप्टन सैम सुमलानी को कर रहा हूँ, और वाइस कैप्टन थोड़ा मैं सोच रहा हूँ बाबा अपराजित को करने के लिए, या फिर यशस्वी जायसवाल, या फिर मैं सरफराज खान को भी करके जा सकता हूँ। जो भी होगा वो फाइनल टीम मैं आपको telegram पर दे दूंगा। तो जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।